नमो बुद्धाय साथियों। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। दोस्तों जैसा कि मैंने अभी एक इसके पहले एक वीडियो अपलोड किया था धम्मलिपि को लेकर, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक और आई बटन में मिल जाएगा, आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपने उस वीडियो में सारे व्यंजन और स्वर को समझ लिया है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको भाषा और लिपि में भी अंतर बताया था, तो दोस्तों चलिए एक बार फिर से आपको मैं रिवाइंड करा दूं। तो भाषा जो बोलने की कला होती है और लिपि जिस जो लिखने की कला होती है। उदाहरण के तौर पर ज्ञान, अगर आप ज्ञान को इस तरह से लिखेंगे तो लिपि उसकी देखी जाए तो देवनागरी है और भाषा हिंदी है। और ज्ञान अगर आप तरह से लिखेंगे तो वो रोमन लिपि होगी और भाषा हिंदी। और नॉलेज अगर आप लिख दें तो वो लिपि रोमन और भाषा अंग्रेजी हो जाएगी। तो दोस्तों इसी प्रकार से हम अभी आगे पढ़ेंगे। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं आगे। स्वर सीमित होते हैं और व्यंजन असीमित। छोटा बच्चा हो या जीव, इनकी प्रारंभिक भाषा अ आ इ ई उ ऊ ए ऐ ओ औ अम, जो कि प्राकृतिक पाली भाषा है, जो विश्व की सभी भाषाओं की जननी है। धम्मलिपि पाली भाषा बाएं से दाएं पढ़ी जाती है। खरोष्ठी लिपि उर्दू दाएं से बाएं पढ़ी जाती है और देवनागरी हिंदी अंग्रेजी बाएं से दाएं पढ़ी जाती है। दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने आपको वर्णमालाओं का अध्ययन कराया था, तो चलिए दोस्तों एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। अ आ इ ई उ ऊ ए ऐ ओ औ अम, क ख ग घ ङ, च छ ज झ ञ, ट ठ ड ढ ण, त थ द ध न, प फ ब भ म, य र ल व श। तो दोस्तों चलिए अब दो अक्षर वाले शब्द पढ़ने की कोशिश करते हैं। कल, मन, नर, अब, तट, सर, रत। तो दोस्तों इस तरह से कुछ दो अक्षर वाले शब्द लिखे जाते हैं। तो दोस्तों आप दो अक्षर वाले शब्द पढ़ना सीख गए होंगे। तो दोस्तों चलिए अब पढ़ते हैं तीन अक्षर वाले शब्द। असर, नहर, महल, नमक, मगर, अचल, जहर, कलश।
तो दोस्तों चलिए मात्राएं लगाना सीखते हैं। अ, आ, इ, ई की मात्रा ऊपर दाईं ओर लगाई जाती है, उ और दीर्घ उ की मात्रा नीचे लगाई जाती है, ए, ए, ओ, औ की मात्रा ऊपर बाईं ओर लगाई जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ और शब्द हैं जिन्हें आप देख लीजिए। तो दोस्तों चलिए अब हम लोग बात करते हैं संयुक्त अक्षर की। दोस्तों संयुक्त अक्षर पढ़ने से पहले अभी आप अपने स्क्रीन पर कुछ अक्षर देख पा रहे हैं जो कि धम्मलिपि में नहीं मिलते हैं। तो दोस्तों चलिए अब हम लोग संयुक्त अक्षर पढ़ते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कुछ संयुक्त अक्षर हैं। तो दोस्तों जैसा कि शिलालेखों पर लिपि लिखने के कई तरीके हैं रहे जैसा कि अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं स्वर और व्यंजनों में। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जितने लोग भी डेली इस पाली लैंग्वेज को सीखने की प्रैक्टिस करते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नमो बुद्धाय, जय सम्राट अशोक महान। मिलते हैं अगले वीडियो में।